सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, यह गुलिस्तां हमारा। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर छोटेलाल गुप्ता, असिस्टेंट प्रोफेसर। आज के वैचारिक विचार विमर्श का विषय है मेरा भारत महान भारत। आज हम चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस मना रहे हैं और यह वर्ष 2023 अपने आप में विशिष्ट है, क्योंकि अब गणतंत्र का जश्न राजपथ पर नहीं, कर्तव्य पथ पर मनाया जा रहा है। हमारा सीना गर्व से चौड़ा होते जा रहा है, सशस्त्र सेनाओं का मस्तक और गरज रहा है। ये नया भारत है, आत्मनिर्भर भारत है, जिसकी चमक जिसकी चमक दूर सुदूर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी सूरज की तरह चमक रहा है और जो हर भारतीय नागरिक के स्वाभिमान में भी दिखता है। वह प्रगति जहां प्रतिभा का प्रदर्शन है, उद्यम का जयघोष है और उन सभी पराक्रमी नरसिंहों पर पुष्प वर्षा करती है हमारी राष्ट्र देवी भारत माता। बाधाएं आती है आए, घिरे प्रलय की घोर घटाएं, पांवों के नीचे अंगारे, सिर पर बरसे यदि ज्वालाएं, निज हाथों से हंसते हंसते आग लगाकर जलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा, कदम मिलाकर चलना होगा। कवि कुल के पितामह अटल बिहारी वाजपेयी की ये पंक्तियां हमें कठोरतम बाधाओं के बीच क्रांति का हुंकार भरती है। वही हिम्मत जहां चारों ओर वैश्विक कोरोना महामारी और युद्ध की विभीषिका से समस्त विश्व की अर्थव्यवस्था कांप रही है, आज भारत हर क्षेत्र में विजय पताका लहराता चला जा रहा है। हमारी अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था में शुमार हो चुकी है। हमारा देश भारत सुरक्षा से लेकर जीवन और स्वास्थ्य की रक्षा तक, विश्व व्यापार से लेकर वैश्विक उत्पादन हब बनने तक का नया कीर्तिमान बना चुका है। भारत की ऐसी मिसाल जो वाकई बेमिसाल है। आज से 75 साल पहले सभी भारतीयों की ऐसी ही ऊर्जा, प्रयास और संकल्प ने 15 अगस्त 1947 को देश को स्वाधीन किया था और संविधान को पूर्ण रूपेण अंगीकार कर उसे अपनी सामूहिक शक्ति सौंप कर 26 जनवरी 1950 को हमें गणतंत्र बनाकर इस दुनिया से सदा सदा के लिए विदा हो गए।
भारत की पहचान आज विश्व में न सिर्फ़ एक आर्थिक महाशक्ति और सैन्य ताकत के रूप में उभरी है, बल्कि सूचना तकनीकी के क्षेत्र में भी अभूतपूर्व प्रगति की है। अब डिजिटल तकनीक और उसके व्यवहारिक उपयोग में भारत विश्व के अग्रणी देशों में शामिल है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का कद सभी क्षेत्रों में बढ़ा है। विदेशी निवेश में रिकॉर्ड वृद्धि से यह स्पष्ट हो चुका है कि विश्व भारत की अपार क्षमताओं से परिचित हुआ है। अपनी सीमा की सुरक्षा के लिए दुश्मनों के दांत खट्टे करने से लेकर मदद मांगने वाले दूसरे देशों को दवाओं से लेकर अनाज का निर्यात करने की उदारता आज भारत की पहचान बन चुकी है। आज विज्ञान और तकनीक का तालमेल भारत के विकास का ऐसा उपकरण बन गया है कि यह प्रशासनिक सुधार, बिजली, रेल सुधार, रोड सुधार, कौशल भारत, स्टार्टअप इंडिया से लेकर रक्षा आधुनिकीकरण तक का मार्ग प्रशस्त कर रहा है। वसुधैव कुटुंबकम अथवा एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य के साथ भारत जी ट्वेंटी की मेजबानी कर स्वयं को वैश्विक आर्थिक महाशक्ति के रूप में आज स्थापित कर रहा है। यह हर भारतीय और भारतवंशियों के लिए गर्व की बात है। मुझे तोड़ लेना बनमाली, उस पथ पर देना तुम फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने, जिस पथ जावे वीर अनेक। कवि माखनलाल चतुर्वेदी। किसी भी सेना का शौर्य, सम्मान, मर्यादापूर्ण व्यवहार की परंपरा और विश्वसनीयता, ये चार गुण उस देश की सेना का त्याग का प्रतिबिंब होता है। शताब्दियों पूर्व से भारतीय सशस्त्र सेनाएँ चलती आ रही है। हर नागरिक के लिए यह विश्वास और आत्मबल का पर्याय है। अब देश के कदम तेज़ी से रक्षा के क्षेत्र में आधुनिकीकरण की दिशा में बढ़ रहे हैं। तकनीकी दक्षता, आधुनिक दक्षता के साथ साथ जुआ जोश भी सातवें आसमान पर है। आज हमारे पास दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी सेना है, जिसके पास आधुनिकतम हथियार है। सेना के पास अब भारत में बने स्वदेशी टैंक, मिसाइल और हैंड ग्रेनेड है, जो आत्मनिर्भर भारत का बुलंद जय घोष कर रहे हैं।
आज भारतीय वायुसेना की दक्षता राफेल और स्वदेशी तेजस फाइटर और बम्बर एयरक्राफ्ट के कारण कई गुना बढ़ गई है। आज अगर चीन आँखें तरेरता है तो भारतीय सेना उसकी आँखों में आँखें डालकर बात करती है और दूसरी तरफ़ पाकिस्तान की बोलती बंद है। कामयाब सर्जिकल स्ट्राइक के साथ अब हमारा देश भारत दुश्मन के घर में घुसकर मारने वाला नया भारत बनकर उभरा है। आकाश से ज़मीन पर मार करने वाले ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल का शामिल किया जाना और रडार से संचालित हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइलें ये बता रही है कि हिंद महासागर में भारत की सामरिक क्षमता अब सर्वोच्च है। आज जब भारत एक राष्ट्र के रूप में स्वयं को परिभाषित कर रहा है तो गुलामी के प्रतीकों को मिटाने का भी काम पूरा हो रहा है। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के विचारों को आगे बढ़ाते हुए भारत गुलामी छाया से उबर रहा है। राजपथ को कर्तव्य पथ बनाने के बाद भारत सैकड़ों वर्षों का गुलामी के प्रतीकों को मिटाकर जन जन में नई ऊर्जा, नई सोच का संचार कर रहा है। यह अपने आप में नए इतिहास का सृजन है, जो भारत के लोकतांत्रिक अतीत और सार्वकालिक आदर्शों का जीवंत मार्ग प्रदर्शित करता है। इसी प्रकार इंडिया गेट के समीप राष्ट्र नायक नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 28 फीट ऊँची 6 फीट चौड़ी विशाल प्रतिमा प्रेरणा स्रोत है और आधुनिक व सशक्त भारत की प्राण प्रतिष्ठा है। ऐसे अनेकों उदाहरण देखने को मिल रहे हैं, जो हमें आत्मनिर्भर और जुझारू भारत की तस्वीर पेश कर रहे हैं। आदिकाल से ही भारत स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में विश्व गुरु रहा है। ऐसे में कोई आश्चर्य नहीं है कि जब किसी वैक्सीन को बनाने में आम तौर पर सात आठ वर्ष लगते हैं, तब भारत के वैज्ञानिकों ने कुछ ही महीनों में कोरोना के खिलाफ कारगर वैक्सीन बनाकर देश के स्वाभिमान को जागृत किया। देश में टीकाकरण की रफ्तार ऐसी रही कि भारत ने न सिर्फ़ दुनिया भर में कीर्तिमान स्थापित किए, बल्कि वैक्सीन मैत्री के तहत पंचानवे देशों को कोरोना वैक्सीन की डोज दी। कोविड काल में भारत ने अमेरिका, जर्मनी, रूस, जापान, कनाडा समेत दुनिया के दूसरे देशों को हाइड्रोक्लोरोक्विन समेत अन्य दवाइयाँ और ज़रूरी उत्पाद भी भेजे। आज पूरी दुनिया हमारे ज्ञान, विज्ञान और कौशल की मुरीद बन चुकी है।
भारत का फार्मास्यूटिकल उद्योग उत्पाद के मामले में आज तीसरे स्थान पर है। जेनेरिक दवाओं का 20 प्रतिशत भारत अकेले पूरा करता है। आज देश में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों की स्थापना, आयुष विभाग द्वारा रोगों की रोकथाम के उपाय जैसी पहल स्वास्थ्य सुविधाओं का मजबूत आधार बन चुकी है। मुफ्त इलाज से लेकर सस्ते दाम पर दवाइयां तक उपलब्ध होना स्वस्थ भारत का मार्ग प्रशस्त कर रहा है। बीते दिनों भारत की यात्रा पर आए माइक्रोसॉफ्ट के प्रमुख सत्या नडेला भारत के डिजिटल स्वरूप को देखकर खासे प्रभावित हुए। हाल ही में भारत आए जी ट्वेंटी के प्रतिनिधियों ने भारत को डिजिटल तकनीक का अग्रणी देश कहा। आज श्रम का क्षेत्र हो या महिला सशक्तिकरण, गांव गरीब तक प्रशासन की पहुंच हो या फिर उपभोक्ता संरक्षण से लेकर राजनीति, शासन या कूटनीति, आज एक अहम आधार बन चुके हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म के। आज भारत के चौरासी करोड़ लोग इंटरनेट से जुड़े हैं। देश में 100 करोड़ से अधिक लोग मोबाइल फोन उपयोग करता है, जिनमें से 60 करोड़ लोग स्मार्टफोन का उपयोग करते हैं। चाहे शहर हो या गांव, छोटे खुदरा व्यापारी हो या बड़े व्यावसायिक संस्थान, सभी पैसे की लेन देन के लिए यूपीआई का प्रयोग करते हैं। डिजिटल इंडिया अभियान के तहत करीब 6 लाख किलोमीटर लंबी ऑप्टिकल फाइबर बिछाकर गांव और शहर की दूरी खत्म की जा चुकी है। आज भारत वैश्विक अर्थव्यवस्था के रैंकिंग में ब्रिटेन को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है, जबकि पूरी दुनिया कोविड 19 और रूस यूक्रेन युद्ध संकट से जूझ रही है, मंदी से निकलने के लिए हाथ पैर मार रही है। ऐसे में भारत सबसे तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था वाला देश बन चुका है और अपने आप में यह किसी वरदान से कम नहीं है। आज भारत में उद्योगों और संस्थानों के बीच समन्वय का ऐसा सेतु बन गया है, जहां विश्व की बड़ी से बड़ी कंपनियां भारत में ही अपना रिसर्च सेंटर स्थापित कर रही है। भारत ग्लोबल इनोवेशन की रैंकिंग में शीर्ष 50 देशों में पहुंच गया है।
आज भारत विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में दुनिया का चौथा देश बन गया है। आज भारत पूरी तरह बदल गया है। भारत का चमकता सितारा अपने लोगों को प्रकाश से आलोकित तो कर ही रहा है, दुनिया को भी बुद्ध और वसुधैव कुटुंबकम के भाव के प्रकाश से प्रकाशित कर शांति और सौहार्द स्थापित कर रहा है। आपने मुझे धैर्य के साथ सुना, इसके लिए आपको धन्यवाद।